Good afternoon students. बच्चों, अब हमारा VECTOR ALGEBRA में जो नेक्स्ट टॉपिक आता है बेटा, this is resolution of a vector. So what is the meaning of resolution of vector? और ये टॉपिक हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग भी कह सकते हैं बेटा हम कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए, और बड़ा ही मज़ेदार है। मतलब ये ना, बहुत से क्वेश्चन जो हैं वो हम इसके बिहाफ पे सॉल्व करेंगे जो शायद हम डेली लाइफ में जिनको ऑब्जर्व भी करते हैं। अभी जरा एग्जांपल भी हम लेंगे आगे फिलहाल। So first of all, what is the meaning of resolution of a vector? जैसा कि बच्चों इसके नाम से ही पता लग रहा है आपको, RESOLUTION करना, रिजोल्व करना, तोड़ना। तो बेटा ये वो प्रोसेस होता है जिसमें हम किसी भी VECTOR को स्प्लिट करते हैं, रिजोल्व करते हैं, तोड़ते हैं। किसमें? दो या दो से ज़्यादा वेक्टर्स के अंदर जो कि अलग-अलग डायरेक्शंस में होते हैं, लेकिन उन सभी का जो इफेक्ट होता है, कंबाइंड इफेक्ट, वो सेम होता है जो उस गिवन VECTOR का है। मैं अपनी बात को फिर रिपीट करता हूं, क्या ये वो प्रोसेस है बेटा जिसमें हम किसी भी VECTOR को स्प्लिट करते हैं। सपोज ये VECTOR है, इसको हमने क्या किया, स्प्लिट किया, रिजोल्व किया, तोड़ा दो या दो से ज्यादा वेक्टर्स में in different directions in such a way that their combined effect is same as that of a given vector is known as resolution of vector. और जिनको हम रिजोल्व करते हैं उनको बोलते हैं components. The vectors so obtained from a given vector are known as components of vector. इसके मीनिंग को समझने के लिए हमने जरा एग्जाम्पल लिया। <clears throat> सपोज हमारे पास एक बुक रखी हुई बेटा यहाँ, और हमने माना कि इस बुक को इस तरफ मूवमेंट करवाने के लिए जो फोर्स चाहिए हमें वो कितना चाहिए, 10 न्यूटन या ज़्यादा भी हो सकता है, 20, 30, 50, कोई भी आप एग्जाम्पल मान लें। तो यहाँ से इसको मूवमेंट करवाने के लिए हमें जो फोर्स चाहिए वो 10 न्यूटन चाहिए, लेकिन हम अपने आप में असमर्थ हैं। किस बात में असमर्थ है बेटा? इस पे 10 न्यूटन फोर्स हम नहीं अप्लाई, अप्लाई कर पा रहे हैं। ऐसे कुछ कंडीशन हमारे पास है या जिसके ब्याप हम ये कहें कि हमारे पास जो है इतना फोर्स एक साथ पैदा नहीं हो सकता, लेकिन छोटे-छोटे फोर्सेस हैं। अब छोटे-छोटे फोर्सेस इस डायरेक्शन में नहीं है तो किस डायरेक्शन में है? तो हमने माना कि इसके ऊपर एक फोर्स लगाया हमने कुछ इस तरफ, इन this way से एफ वन, और दूसरा फोर्स लगाया बेटा इस तरफ से एफ टू। अब आपसे कहा जाए इस एफ वन और इस एफ टू का रिजल्टेंट फोर्स बताएं कौन सा होगा, तो ये हमने बड़े अच्छे से सीखा हुआ है parallelogram law of vector addition के अंदर कि जब भी कभी दो वेक्टर्स जो यहाँ नजर आ रहे हैं एफ वन एफ टू जो कि परपेंडिकुलर है, तो इनका जो रिजल्टेंट फोर्स होगा बेटा वो होगा एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos ninety. क्यों? क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर है, और उस सारे का अंडर रूट।
and cos 90 zero. तो हमें मिलेगा एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का स्क्वायर और सारे का अंडर रूट। और यदि बच्चों F one F two same है बेटा, तो उस केस में दोनों का रिजल्टेंट एग्जैक्टली मिड में मिलेगा। अब हमने ये कुछ इस तरह से वैल्यूज ले रखी हैं ताकि दोनों का कंबाइंड इफेक्ट जो है वो कितना आ जाए, टेन आ जाए। तो इसका मतलब हम डायरेक्ट टेन अप्लाई नहीं कर पा रहे थे, लेकिन हमने कुछ फोर्स इस तरफ अप्लाई किया, कुछ फोर्स इस तरफ अप्लाई किया और इस तरह से अप्लाई किया ताकि दोनों का जो रिजल्टेंट है वो इस तरफ आए और वो टेन के इक्वल आ जाए। तो अब ये ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा। तो इन दोनों का जो इफेक्ट है वो सेम है जो इस सिंगल वेक्टर का है, या हम ये कहें इन दोनों को हम रिप्लेस अब इस वेक्टर से कर सकते हैं, ये इसका मतलब होगा। सो, जब भी कभी हम स्प्लिट करते हैं किसी वेक्टर को दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स के अंदर, वेक्टर्स के अंदर, जो कि अलग-अलग डायरेक्शंस में है, और उन सभी का जो इफेक्ट है वो सेम होगा जो किसी गिवन वेक्टर का है, तो इस प्रोसेस को ही बच्चों हमने RESOLUTION OF VECTOR का नाम दिया है। अब इस डायग्राम में <clears throat> हमने लिया first, that is rectangular component of a vector. What is the meaning of rectangular component of a vector? तो आंसर है whenever a vector is resolved into two mutually perpendicular vectors. जब भी कभी किसी भी वेक्टर को हम म्यूचुअली दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स में रिजोल्व करते हैं, तोड़ते हैं, तो उसको बेटा हमने rectangular component of a vector का नाम दिया है। यहां जो टू लिखा है ये रिप्रेजेंट कर रहा है टू डी को, टू डायमेंशन में, और हम आगे पढ़ेंगे that is three dimension में। तो उस केस में हमारा आंसर क्या होगा? तो यहां जो हम बात कर रहे हैं बेटा वो क्या है, whenever a vector is resolved into two mutually perpendicular components, then these are known as rectangular components. क्या मतलब इस बात का बच्चों, देखें जरा। तो इसके लिए हमने बेटा एक एक्स वाई प्लेन कंसिडर किया और इस एक्स वाई प्लेन में हमने एक वेक्टर एज्यूम किया, से a vector, and we assume this a vector makes an angle theta with x axis and 90 minus theta with y axis. क्यों? क्योंकि एक्स और वाई म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, तो यदि ये थीटा होगा बेटा तो ये 90 माइनस थीटा होगा। मतलब ये कि यदि ये 30 डिग्री है तो हम कह सकते हैं ये 60 डिग्री होगा, ये 60 डिग्री है तो ये 30 डिग्री होगा। अब यहां पर जो वेक्टर ए है बेटा, <clears throat> हमने यहां triangle law of vector addition के कॉन्सेप्ट को यूज किया, जिसमें एक वेक्टर हमने लिखा ओ एम वेक्टर, ये जहां कंप्लीट हो रहा है वहां से दूसरा वेक्टर हमने कौन सा लिया, एम पी वेक्टर। तो बेटा ओ एम और एम पी का ओ पी क्या कहलाएगा, रिजल्टेंट वेक्टर। तो यही लिखा हमने, ओ पी वेक्टर जो होगा this one will be equal to O M vector plus M P vector, किया जाएगा। अच्छा, जो एम पी वेक्टर है ये किसके पैरेलल है, ओ एन वेक्टर के पैरेलल है। So this M P vector is parallel to O N vector. So we can also write O P vector equal to O M vector plus O N vector. अब जो ओ एम है बेटा ये एक्स की तरफ है, जिसको हमने ए एक्स वेक्टर मान लिया। This O M along X axis, so we assume this one is A X vector. और जो ओ एन है बेटा ये ओ एन वाई की तरफ है, इसको हमने ए वाई वेक्टर मान लिया। So this is A Y vector. So A vector equal to A X vector plus A Y vector. और बच्चों हमें बड़े अच्छे से पता होता है क्या कि जो वेक्टर है वो बराबर किसके होता है, मैग्नीट्यूड, ये मैग्नीट्यूड है बच्चों इनटू डायरेक्शन, ये डायरेक्शन है। तो बेटा ए एक्स वेक्टर को हम ए एक्स आई कैप भी लिख सकते हैं, और जो ए वाई वेक्टर है इसको A Y into J cap भी हम लिख सकते हैं। तो ये ए वेक्टर बराबर आ गया A X I cap plus A Y J cap. और अच्छे से समझने के लिए हमने एग्जाम्पल लिया सपोज इस तरह से, <clears throat> जिसमें अगेन एक्स वाई प्लेन है और कोई पॉइंट पी है बेटा, और ये हमने कुछ पॉइंट्स माने zero one two three two four six, और सपोज करें हमने एक पॉइंट पी मान लिया यहाँ। मैं आपसे कहूँ बेटा कि इस पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स बताएँ क्या होंगे, तो आप बोलेंगे कि सर इस पॉइंट पी का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है थ्री और इस पी का जो वाई कोऑर्डिनेट है बेटा वो है सिक्स। इसका मतलब यहाँ जो पॉइंट पी है जिसको हमने ओ से ज्वाइन किया है ओरिजिन से, इसके ये एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स आ गए, और अब जो पॉइंट ओ और पी को हमने ज्वाइन किया है उसको हमने ए वेक्टर का नाम दिया। And we can write A vector equal to three I plus six J. Why? क्योंकि जो पॉइंट पी है बेटा वो एक्स एक्सिस से थ्री डिस्टेंस पे है और वाई एक्सिस से सिक्स डिस्टेंस, डिस्टेंस पे है। So we can say this A is the position vector. Position vector क्यों कहा? क्योंकि ए वेक्टर हमें इस पॉइंट पी की एग्जैक्ट लोकेशन बता रहा है, पोजीशन बता रहा है। ये हमें ये बता रहा है बेटा कि पी जो है वो एक्स से तीन डिस्टेंस पे है और वाई से छह डिस्टेंस पे है। So this three I cap combine denotes A X vector, this six J cap combined denotes A Y vector. या इस थ्री को हम लिख सकते हैं A x, that is magnitude, और आई कैप क्या है बेटा, direction. This six is A Y, that is magnitude, and J cap is direction. So A vector equal to A X I plus A Y J. ये हमारा टू डी में कहलाता है। थ्री डी में हम क्या लिखते, A X I plus A Y J plus A Z K, उसमें जेड कोऑर्डिनेट भी आ जाता। तो बच्चों ए वेक्टर जो लिखा हमने A X I plus A Y J, ये ए एक्स और ए वाई क्या है बेटा, ये ए एक्स ए वाई ही इस वेक्टर ए के कंपोनेंट्स हैं।
यहाँ तो आपने फटाक से आंसर दे दिया कि ए एक्स की वैल्यू सर थ्री होगी और ए वाई की वैल्यू सिक्स होगी। कब आंसर दिया? जब आपको ये पॉइंट्स गिवन थे बच्चों। लेकिन हमें जो यहाँ क्वेश्चंस मिलेंगे, हमें ये पॉइंट्स गिवन नहीं होंगे बेटा, हमें ये एंगल गिवन होगा। और इस एंगल के बिहाफ पे बताना है हमें क्या कि इधर जो वैल्यू होगी इस ए की वो क्या होगी और इस तरफ वैल्यू जो है वो क्या होगी। तो फिलहाल सेम इसी की तर्ज पे हमारा ये रिजल्ट आया है A X I plus A Y J. Now from triangle, ये हमने ट्राइंगल ली है, कौन सी? This one is M O P या पी ओ एम जो भी है। अब इस ट्राइंगल में साफ दिखाई दे रहा है आपको बेटा, ये थीटा है, थीटा के सामने वाली side perpendicular, this one is base, और हमें पता है P B P by H H B, Pandit Badri Prasad वाला जो फॉर्मूला हम यूज करते हैं बचपन से, उसके बिहाफ पे कह सकते हैं बी बाई एच क्या होगा, B base, this one O M, H O P, तो O M by O P that is cos theta. अब बच्चों मैं आपसे कहूं what is the value of O M, O M मतलब लेंथ, तो बेटा ये O M complete A X vector है, लेकिन लेंथ की बात करें तो ये खाली ए एक्स होगा। और यदि हम बात करें किसकी, ओ पी की, तो O P vector complete A vector है, लेकिन लेंथ है वो ए होगी। ये भी हमने स्टडी किया हुआ है क्या, कि जो लेंथ है वो मैग्नीट्यूड होती है और जो एरो है वो डायरेक्शन होती है। तो यहाँ से बेटा O P, sorry O M upon O P that is cos theta, तो इस ओ पी को इधर ले आए हम, तो ओ एम कितना आ गया, that is O P cos theta. और ओ एम है क्या, that is A x है, ओ पी है क्या, ए है, तो यहाँ से ए एक्स बराबर किसके आ गया, ए कोस थीटा के। तो बच्चों ये आ गया इस वेक्टर ए का एक्स में कंपोनेंट, और इसी को ही हमने रेक्टेंगुलर कंपोनेंट का नाम दिया है। तो this is the component of vector A along X axis, A cos theta. इसी तरह से यदि हम कैलकुलेट करें P by H, M P upon O P, अब एम पी परपेंडिकुलर है बेटा, तो हमें पता है पी बाई एच होता है sine theta, so M P by O P equal to sine theta. इस ओ पी को इधर ले जाएँ जो कि ए के बराबर है, तो एम पी आ जाएगा ए साइन थीटा, मतलब ये साइड क्या आ गई, ए साइन थीटा आ गई। ये किसके पैरेलल है बच्चों, ये एम पी पैरेलल है ओ एन के। So we can also write M P equal to O N equal to A Y equal to A sine theta. तो बच्चों ये दोनों जो आए हमारे, जिसको हमने इक्वेशन सेकंड और थर्ड का नाम दिया है, यही कहलाते हैं rectangular component of a vector A. तो यहाँ से ए एक्स आ गया ए कोस थीटा और ए वाई आ गया ए साइन थीटा। अब बच्चों यदि यहाँ पर ए की जगह फोर्स होता, सपोज मैं लिखता हूँ कुछ इस तरह से, ऐसे, This is force F and this is angle suppose 30 degree. तो आप क्या करते? तो आप बताते कि सर इस फोर्स का इधर जो कंपोनेंट होगा वो आएगा एफ कोस 30 और इधर जो कंपोनेंट होगा वो आएगा एफ साइन 30, और ये क्या कहलाएँगे? ये इस फोर्स के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट कहलाएँगे। जो भी एंगल है, जिस तरफ एंगल बन रहा है, जैसे ये फोर्स है इसके साथ एंगल बना रहा है, किसके साथ? से एक्स एक्सिस। तो इस एफ का इधर कंपोनेंट कोस आएगा बेटा और इस एफ का इधर कंपोनेंट साइन आएगा, और यही कहलाते हैं बच्चों रेक्टेंगुलर कंपोनेंट। अब यदि हम इन दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर दें तो, तो स्क्वायर करके ऐड करते ही लेफ्ट में आएगा ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर और राइट में A square cos square theta plus A square sine square theta, और ये ए स्क्वायर कॉमन ले लें बच्चों तो अंदर क्या बन गया? वन बन गया बेटा। तो यहाँ से ये अंदर वन बन जाएगा। So finally A equal to A X का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर, सारे का अंडर रूट। कब है ये? जब हमने स्क्वायर करके ऐड किया है। अच्छा, यदि मैं आपसे कहता कि बेटा इसको स्क्वायर करके ऐड मत करो, इसको डायरेक्ट बताओ आप पैरेललोग्राम से क्या आएगा। अब हमने पढ़ा हुआ है कि पैरेललोग्राम में जो आर वेक्टर होता है ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है, या ट्रायंगल लॉ के अंदर भी हम कह सकते हैं जो आर वेक्टर होता है ये ए और ये बी। तो आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या आता है बेटा? ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos theta और सारे का अंडर रूट। तो यहाँ ए की जगह ए एक्स है, बी की जगह ए वाई है, आर की जगह ए है। तो यहाँ से क्या आएगा? ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का square plus two A X A Y cos ninety. क्यों? क्योंकि एक्स और वाई परपेंडिकुलर है। तो भी हमें जो आंसर मिलता वो यही आंसर मिलता बच्चों। तो ये हमारा आ गया वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करने का फॉर्मूला। डिवाइड कर दें तो इससे हमें डायरेक्शन पता लग जाएगी। Tan theta equal to A Y upon A X. ये हमारा डायरेक्शन फाइंड आउट करने के लिए ध्यान रहे, न्यूमेरिकल्स हम जो सोल्व करेंगे वो इसी से सोल्व करेंगे। तो यहाँ से हमें आंसर मिल गया tan theta equal to A Y by A X, then theta equal to tan inverse A Y by A X. So finally बच्चों हम क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं बेटा कि यदि ये ए वेक्टर है तो और ये इसके साथ थीटा बना रहा है तो इस ए का इधर कंपोनेंट क्या है बेटा? इसको आप ऐसे लगा सकते हैं एरो। तो ये जो कंपोनेंट होगा ये ए एक्स कहलाएगा, that is A cos theta, और ये कंपोनेंट क्या कहलाएगा, that is A sine theta, और यही कहलाते हैं rectangular component of a vector. These are known as rectangular component of vector. Example देखें जरा, हमारे पास एक इंक्लाइन प्लेन दे रखा है बेटा, जिसमें एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है इस इंक्लाइन प्लेन पे कुछ इस तरह से, और आपसे कहा जाए क्या कि इसके वेट के कंपोनेंट बताओ, या ये कहें इसके वेट को रिजोल्व करो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में। अब बच्चों यदि ये थीटा है बेटा और ये हो गया इसका वेट जो कि सेंटर से लगेगा इस तरह से कुछ। अब ये एंगल कितना है बच्चों, 90 डिग्री, ये कितना है थीटा, तो बेटा ये कितना आ गया this one, ये आ गया 90 माइनस थीटा।
अब ये एंगल कितना है पूरा? 90 है। यदि ये 90 माइनस थीटा है तो ये थीटा होगा। तो इसका मतलब ये mg है और mg इस ब्रांच के साथ कितना एंगल बना रहा है? थीटा, जिसको हम इधर लिख सकते हैं कुछ ऐसे। ये mg है और mg इसके साथ क्या बना रहा है? थीटा। तो बेटा इस mg का इधर कंपोनेंट क्या आएगा बच्चों? mg cos theta. और इस mg का इधर कंपोनेंट क्या आएगा? mg sin theta. क्या mg cos और mg sin दोनों परपेंडिकुलर है? यस। तो इन दोनों का जो कंबाइंड इफेक्ट होगा वो इसके बराबर होगा। तो ये हमारा कहलाता है that is rectangular component of a vector यहां से।